सो गाइस कैसा लगा वीडियो जरूर कमेंट करके अभी से कमेंट करके बता दो और वीडियो को लाइक कर दो। इस लाइक वीडियो का लाइक का टारगेट हम रखते हैं कम से कम पाँच हज़ार, तो लाइक पाँच हज़ार जरूर कर देना, क्योंकि इस वीडियो में मैं बहुत ही मेहनत किया हूँ। और आगे चल के एक और बात बताने वाला हूँ, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, एकदम ध्यान से देखिएगा, तभी आप लोग परफेक्टली समझोगे। और इस वीडियो का रिक्वेस्ट है कि भाई ने मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम किए हुए हैं, तो हेड्स ऑफ है भाई, इस तरीके का जो वीडियो बनाते हैं, जो पूरा का पूरा लिरिक्स बनाते हैं वीडियो, वो हेड्स ऑफ है, क्योंकि बहुत मेहनत लगता है भाई। चलिए स्टार्ट करते हैं। आपके लिए एकदम ईजी प्रोसेस लेके आया हूँ और आप बहुत ही आसानी से इस वीडियो को बनाना सीख जाएंगे। सबसे पहले हम लोग alight Motion एप्लीकेशन यहाँ से ओपन कर देंगे। गाइस जितने लोग भी चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, क्योंकि यहाँ पे जो भी है सभी टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगा आसानी से, ठीक है। यहाँ पे आपको प्लस करने हैं, प्लस करने के बाद यहाँ पे नौ सोलह का रेशियो लेंगे, सेवन ट्वेंटी थर्टी एफ पे फ्रेम रेट और बैकग्राउंड में ब्लैक लेके क्रिएट प्रोजेक्ट पे हम लोग को क्लिक कर लेने होंगे, ठीक है। यहाँ पे एक फोटो को हम लोग ऐड करते हैं, तो उसके लिए प्लस करेंगे, मीडिया वाला ऑप्शन पे जाएंगे गाइस और यहाँ से अपना एक गैलरी से एक फ़ोटो को ऐड कर लेते हैं, ठीक है। तो चलिए एक फ़ोटो हम लोग यहाँ पे ऐड कर लेते हैं। चलिए देखते हैं कहाँ पे फ़ोटो है, फटाफट से आ जाए यार। हाँ चलो यहाँ से एक, एक फ़ोटो हम लोग कोई भी एक फ़ोटो ले लेंगे, तो कौन सा फ़ोटो लें, चलो चलो ये वाला फ़ोटो ले लेते हैं। ये वाला फ़ोटो पे हम लोग बनाए थे। उसके बाद थ्री डॉट पे क्लिक करके फिल कॉम्पोजिशन एरिया सेलेक्ट कर देनी है, ठीक है। मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाकर थर्ड वाला ऑप्शन लेकर थोड़ा सा इसको जूम कर देना है ताकि आपको फोटो को मूव करना है, ठीक है। अब यहाँ पे क्लिक करेंगे, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाएंगे, एक प्लस शुरू में लगा दो और थोड़ा सा इधर से थोड़ा सा इधर स्वाइप करके लेके आ जाओ, ठीक है। लास्ट में जाके एक और प्लस करना है, थोड़ा सा इस तरीके से करके ऐसे करके राइट कर देना है, ठीक है। क्लियर है, ध्यान से देखना। भाई का जो सॉन्ग था वो दूसरा था, वो एक डायलॉग टाइप का था और मैं सॉन्ग पे बता दे रहा हूँ सेम चीज़। आपको यहाँ पे प्लस करना है, सेप वाला ऑप्शन ले लेना है। इसके बाद डिलीट के राइट साइड में थ्री डॉट है, इसको क्लिक करेंगे। यहाँ से फिल कॉम्पोजिशन एरिया सेलेक्ट कर दो, कलर एंड फिल पे जाके ग्रेडियंट कलर ले लो। ब्लैक को हम लोग नीचे रख देंगे, व्हाइट को ऊपर रखेंगे कुछ इस तरीके से, ठीक है। इसको बीचों बीच में रखेंगे गाइस, ऐसे देखो ध्यान से, एकदम एकदम करेक्टली ध्यान से देखना। अब आपको इस बॉक्स पे क्लिक करके इस बॉक्स पे क्लिक करना है, इसको ऊपर से नीचे कर देना है, ठीक है। अब आप देखोगे बहुत ही क्लियरली यहाँ पे आपको देखने को मिल जा रहा है, ये वाला ब्लैक शैडो देखने को मिल जा रहा है, ठीक है। अब आपको करना है कि यहाँ पे एक चैनल का लोगो ऐड करना है, तो उसके लिए भी प्लस करेंगे, मीडिया पे जाएंगे और चैनल लोगो ऐड करेंगे। गाइस एक चीज़ बोलना चाहेंगे कि अगर आप लोगों को चैनल लोगो बनाने नहीं आती है तो आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो वहाँ पे एक वीडियो मिल जाएगा प्रॉपरली, आप वीडियो को पूरा का पूरा वॉच करो, आपको क्लियरली पता चल जाएगा कि कैसे चैनल लोगो बनाते हैं। चलिए मैं अपना चैनल लोगो यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ गाइस। गाइस आप देख सकते हैं मैंने अपना चैनल लोगो ऐड कर दिया। अब इसको हम लोग नीचे में कुछ इस तरीके से यहाँ पे रखेंगे और थोड़ा सा जूम आउट कर लेंगे, मतलब छोटा कर लेंगे, ठीक है। और कुछ इस तरीके से हम लोग यहाँ पे रख देते हैं। क्लियर है, ध्यान से देखना।
अब आपको यहाँ पे एक साउंड को ऐड करना है, तो चलिए एक वीडियो से ऑडियो हम लोग निकाल लेते हैं गाइस यहाँ पे। तो गाइस ये गाना मैं और ले लिया हूँ, कसूर फिल्म का है। यहाँ पे क्लिक करेंगे, थ्री डॉट पे क्लिक करके यहाँ से एक्सेप्ट ऑडियो कर देंगे, वीडियो पे क्लिक करके वीडियो को हम लोग डिलीट कर लेंगे यहाँ से गाइस, ठीक है। ध्यान से देखते रहो। अब आपको साउंड को क्लिक करके होल्ड रखना है, एकदम नीचे में लाके छोड़ देना है, स्लाइड करके लास्ट तक जाना है। अभी इसको क्लिक करना है, स्पीड पे जाना है, इस एरो पे क्लिक कर दो। उसके बाद स्क्रीन पे टैप करना है गाइस, इसके बाद फिर से इस पे क्लिक करना है। ऐसे ही बारी बारी से जो भी लेफ्ट में दिख रहा है सभी को यहाँ पे स्पीड की मदद से आगे तक कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे बहुत ही ध्यान से देखना होगा, तभी आप लोग परफेक्टली और करेक्टली समझोगे। जो भी मेहनत है आपको नहीं करना, आपको कम मेहनत करना होगा। एक वीडियो स्पेशली एक वीडियो लेके आऊँगा कि alight Motion में आप कोई भी टेक्स्ट कैसे ऐड कर सकते हैं, एक वीडियो है और एक वीडियो लाएंगे हिंदी Font कैसे ऐड करेंगे, जिसमें थोड़ा सा काम करना होगा, वो समझना होगा। अगर आप समझ लोगे आसानी से आप भी कर पाओगे। तो चलिए ध्यान से देखते रहो। सबसे पहला वर्ड मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। तो गाइस यहाँ पे सबसे पहला वर्ड जो स्टार्ट हो रहा है कि जिस हंसी ख्वाब की, ठीक है। तो अब हम लोग चलते हैं यहाँ पे नोटबुक में अपना, ठीक है। तो नोटबुक ओपन करते हैं, वहाँ पे थोड़ा सा बात आपको बतानी है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, समझना इंपॉर्टेंट है। अब गाइस देख सकते हो कि मैं अपना नोटबुक में आ गया हूँ। यहाँ पे देख रहे हो हिंदी में मैंने लिख दिया जिस हंसी। मान लीजिए कि सपोज डेट कि ये पहला वर्ड है जिस हंसी, दूसरा वर्ड है ख्वाब की, तीसरा वर्ड है थी तमन्ना, चौथा वर्ड है मुझे। तो इसी तरीके से पहले आपको इधर लिख लेना होगा, इसको कॉपी करना होगा। कॉपी कर लेने के बाद आपको अब चलना होगा, बताते हैं कहाँ पे। ये जो आप देख रहे हो हिंदी Font कन्वर्टर, इसका ये वाला एप्लीकेशन आपको दे दूंगा टेलीग्राम पे, तो जाके टेलीग्राम ज्वाइन कर लो। अब ये करना क्या है, हिंदी वाला जो Font है उसको आपको कॉपी कर लेना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग को यहाँ से क्या करना है कि इसको कॉपी करना है। ध्यान से देखो, यहाँ से इसको हम लोग कॉपी करेंगे। कॉपी कर लेने के बाद यहाँ से सिलेक्ट करने के बाद कॉपी कर लेंगे। इसके बाद से हम लोग उसी एप्लीकेशन पे आ जाएंगे गाइस, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे यूनिकोड श्रीदेव लिखा हुआ है, इसको क्लिक कर लेंगे, ठीक है। क्लिक कर लेने के बाद यहाँ से आप जो कॉपी किए हैं ना उसको यहाँ पे सिंपल से पेस्ट कर देना है, ठीक है। पेस्ट कर देने के बाद यहाँ पे आपको ये जो लिखा हुआ है यूनिकोड श्रीदेव, यूनिकोड टू श्रीदेव, ठीक है, ऐसा लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। अब ये देख सकते हो यहाँ पे ये आ गया। अब यहाँ से इसको कॉपी कर लेना है, ठीक है। अब ये कॉपी करोगे तो ये कोड है, ये टेक्स्ट नहीं है, ये कोड है, ठीक है। यही वाला कोड है जो मैंने यहाँ पे किया हुआ है। अब एक बार और मैं आपको यहाँ पे सामने में यहाँ पे एक बार और पेस्ट करके दिखा देता हूँ गाइस, ठीक है। तो इसको ध्यान से आप स्पेस लगाएंगे, क्योंकि आप स्पेस अगर गलत लगाते हो तो ये देख सकते हो उसमें कुछ और वर्ड आ जाएगा। तो देख सकते हैं एग्जैक्ट वर्ड है। इसी तरीके से सारे को मैंने निकाल लिया और ये सारे आपको मैं दे दूंगा, आपको बहुत ही ईजिली मिल जाएगा, दिक्कत करने वाली बात नहीं है। सिर्फ आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, ठीक है। इसके लिए एक प्रॉपर एक वीडियो लेके आएंगे जहां पे एकदम क्लियरली बताएंगे कैसे ऐड करना है, कैसे लिखना है, कैसे क्या करना है, पूरा प्रॉपर आपको वीडियो मिलेगा, ठीक है। तो आप चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं, ये इंपॉर्टेंट था आप लोग को बताना, ठीक है।
अब जिस हंसी पहला वर्ड था मेरा जिस हंसी, ठीक है। यहाँ पे हम लोग आएंगे गाइस और यहाँ पे टेक्स्ट पे जाके यहाँ पे एडिट टेक्स्ट पे जाएंगे गाइस। यहीं पे इसको हम लोग पेस्ट करेंगे जो हम लोग कॉपी किए हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग पेस्ट कर देते हैं, देख सकते हो इस तरीके से दिख रहा है, ठीक है। ये एक कोड है। अब आपको ये अलाइनमेंट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर दो, बीचों बीच में आ जाएगा। टेक्स्ट कलर पे क्लिक करना है, यहाँ से व्हाइट कलर को चूज करना है, ठीक है। अब रोबोटो रेगुलर पे जाओगे दोस्तों, यहाँ पे देखोगे तो एक Font ऑलरेडी मिल जाएगा, ठीक है। दो Font मिलेगा, एक विनीत नीचे में लिखा होगा मेरा नाम और एक ये लिखा होगा, ठीक है। तो ये देख सकते हो ये ऐसे है और ये देख सकते हो ये ऐसे है। तो ये वाला टेक्स्ट मैं यूज़ किया हूँ, यही वाला टेक्स्ट आपको मैं दे दूंगा, आपको दोनों दे दूंगा, जो अच्छा लगेगा वो आप यूज़ कर लेना, ठीक है। यहाँ तक उम्मीद है कि आप क्लियर हैं। अब आपको 18 पीटी पे जानी है, इस तरीके से करके थोड़ा बढ़ा के 24 कर देना है, यहाँ से ओके करते हैं। अब हम लोग आते हैं टेक्स्ट को एडिटिंग करने के लिए, ध्यान से देखते रहो यहाँ पे गाइस, ठीक है। अब इस नेक्स्ट वर्ड पे क्लिक कर लेते हैं, जहां तक ये वर्ड रहेगा बाकी पार्ट को हम लोग को इधर से कट कर देने होंगे, ठीक है। ध्यान से देखो, ये काम हो जाने के बाद आपको करना क्या है, इसी टेक्स्ट पे क्लिक करना है गाइस और इसको अच्छा से और भी एडजस्टमेंट आप कर देना, जो जितना आप बड़ा छोटा करना चाहो कर देना। सबसे पहला काम है जूम वाला ऑप्शन पे आ जाओगे, थर्ड वाले ऑप्शन पे टेक्स्ट का शुरू में एक प्लस लगा दोगे वो जीरो रहेगा, टेक्स्ट का लास्ट में एक और प्लस लगाओगे, इसको इस तरीके से करके हम लोग जूम करेंगे, ठीक है, ऐसे, ठीक है। ज़्यादा जूम नहीं करेंगे, इतना जूम करेंगे, ठीक है। इतना काम हो जाने के बाद यहाँ से अब हम लोग बैक कर लेते हैं, ठीक है। अब ये टेक्स्ट देखोगे तो कुछ इस तरीके से जूम होना स्टार्ट हो गया, ठीक है। अब आपको इफेक्ट पे जाना है, ऐड इफेक्ट पे जाना है, यहाँ पे आपको सर्च करना होगा फेड इन फेड आउट, ठीक है। तो हम लोग सर्च कर लेते हैं फेड इन फेड आउट ले लेते हैं, यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग क्लिक कर लेते हैं, ठीक है। फेड इन फेड आउट में शुरू वाले को छोड़ देना है और लास्ट वाले को आपको इधर से जीरो कर देना है। उसका कारण ये है कि शुरू में अच्छा से आएगा और लास्ट में एक इफेक्ट है जिसमें ये अगर इन आउट लगाते हैं तो वो इफेक्ट उतना अच्छा काम नहीं करेगा, इसीलिए हम लोग इसको जीरो कर दिए, ठीक है। अब इसको बंद कर देते हैं। फिर हम लोग ऐड इफेक्ट पे जाते हैं गाइस। अब आपको यहाँ पे टेक्स्ट वाला ऑप्शन पे जाना है, टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म को लेना है, यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक करना है, ठीक है। अब भाई जो भेजे थे एग्जैक्ट वही वीडियो मैं बना रहा हूँ। यहाँ पे एक प्लस करना है और लास्ट में एक प्लस कर देना है, लास्ट वाले को हम लोग को इधर से पूरा का पूरा हंड्रेड करना है, ठीक है। अब नीचे आओगे, यहाँ पे लेटर जो सिलेक्ट रहता है यहाँ पे वर्ड को सिलेक्ट कर देना है, ठीक है। वर्ड को सिलेक्ट कर देने के बाद इधर से कंपोनेंट सिलेक्ट कर दो, इधर नीचे आओगे अल्फा पे क्लिक करना, अल्फा को इधर से पूरा का पूरा माइनस में कर देना है, ठीक है। अल्फा को उधर पूरा का पूरा माइनस में करना है गाइस, ध्यान से देखते रहो, करेक्टली हो गया। अब इजी इन ईज आउट को छोड़ देना है, ओवरलैप पे क्लिक करके इसको हम लोग 200 के करीब हम लोग रखेंगे, ठीक है। 200 हो गया, इतना काम आपका कंप्लीट। अब ये देखोगे तो कुछ इस तरीके से टेक्स्ट आया और ऐसे आकर सेकंड वर्ड भी देखिए, एक बार एक दूसरा आ रहा है, एक पहला वर्ड एक बार आ रहा है, दूसरा वर्ड दूसरे बार आ रहा है, ठीक है। हो गया इतना काम कंप्लीट।
ये देख लो कितना कमाल का लग रहा है, परफेक्ट है। अब इसी टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, इफेक्ट पे जाएंगे, यहाँ से ऐड इफेक्ट पे जाएंगे और एक आपको ऑप्शन लगाना होगा डायरेक्शनल ब्लर, तो वो आपको ब्लर वाला ऑप्शन पे जाओगे, डायरेक्शनल ब्लर पे जाओगे, स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक कर लोगे, डायरेक्शनल ब्लर को यहाँ से ओपन करेंगे, यहाँ पे एक प्लस लगा देंगे, पहले यहाँ पे एक प्लस लगाएंगे और इसको पहले जीरो कर लेंगे, ठीक है। अब लास्ट में जाके एक और प्लस करना है और इसको प्लस कर देने के बाद इस इधर से हम लोग को 45 रखना है, ठीक है। तो इधर से हम लोग 45 रख देते हैं गाइस, ध्यान से देखना, एकदम एग्जैक्टली ध्यान से देखो गाइस, तभी आप लोग समझोगे, ठीक है। ये हो गया। अब आपको इन दोनों के बीच में कर्व लगाना है, तो कर्व वाला ऑप्शन पे आओगे, इसको इस तरीके से करके बढ़ा दो और इसको इस तरीके से करके बढ़ा दो, ठीक है। इतना काम कंप्लीट। अब आपको स्क्रीन पे टाइप करना है, फिर से आपको टेक्स्ट पे क्लिक करना है, इफेक्ट पे क्लिक करना है, यहाँ से ऐड इफेक्ट पे क्लिक कर लेना है। अब आपको कलर एंड लाइट पे जानी है गाइस और यहाँ से एक्सपोजर एंड गामा को सिलेक्ट करनी है, यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक करना है, ठीक है। अब एक्सपोजर एंड गामा को इधर से ऑन करेंगे और ये एक्सपोजर जीरो रहता है, इसको हम लोग को इधर से वन करना है, ठीक है। एकदम एग्जैक्टली वन कर देना है यहाँ से, देख लो ये कंप्लीट कंप्लीट हो गया, देख सकते हो आ गाइस। अब दोस्तों देख सकते हो आपका जो वीडियो है पूरा का पूरा प्रॉपरली बन के रेडी हो गया है। मुझे उम्मीद है कि आप बहुत ही क्लियरफुल आसानी से इस वीडियो को बनाना सीख गए होंगे, समझ गए होंगे, आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अभी इस टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे गाइस, टेक्स्ट पे क्लिक कर लेने के बाद यहाँ से इसको कॉपी लेयर कर लेंगे और यहाँ से आपको पेस्ट लेयर कर देने होंगे, ठीक है। पेस्ट जैसे आप कर दिया, अब इस पर क्लिक करना है और उससे पहले आपको दूसरा वर्ड का जो दूसरा वर्ड का जो ये है इसको हम लोग को यहाँ से कॉपी करना है, ठीक है। यहाँ से दूसरा वर्ड हमारा स्टार्ट हो रहा है तो कॉपी करेंगे, फिर से आपको इधर में आके एडिट टेक्स्ट पे जाओगे और यहाँ से दूसरा वर्ड को आपको पेस्ट कर देना है, ठीक है। ये देख लो यहाँ पे पेस्ट हो गया, ख्वाब की हो गया, यहाँ से ओके कर देंगे। मतलब आपको और भी इसको थोड़ा बढ़ा लो, आपका कहाँ तक है ये वहाँ तक रख दो, ये है देख लो। तो देख लो कितना उम्मीद है कि आप बहुत ही आसानी से सीख गए होंगे, समझ गए होंगे। दोस्तों इस वीडियो में बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगा है, तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक का टारगेट कम से कम पाँच हज़ार है, तो पाँच हज़ार आप कैसे वो कर दो यार, जैसे मर्जी वैसे पाँच हज़ार लाइक कर दो। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, love you all. इस वीडियो को सेव करने के लिए शेयर वाला ऑप्शन पे जाओगे, वीडियो सेलेक्ट रहेगा, यहाँ से एक्सपोर्ट करोगे तो वीडियो आपके गैलरी में सेव हो जाएगा गाइस।